वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता डॉट कॉम बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स गोरखपुर में अखिलेश ने बढ़ाई योगी की टेंशन सी एम योगी के गढ़ में अखिलेश ने चला नया दाओ योगी के सामने भगवा कैम्प के पुराने योधा को उतारा कौन है सुभावती शुक्ला जो योगी को देंगी टक कर क्या आप बदल जाएंगे गोरखपुर सीट के समी कराण अखिलेश यादव ने गोरखपुर से सीम योगी आधितिनाथ के सामने सुभावती शुकला को मैदान में उतारा है समाजवादी पार्टी ने बीजेपी के दिगज निता रहे उपेंदर शुकला की पतनी को सफा के टिकट से उतार कर एक तीर से कई निशाने लगाए है एक तरफ ब्रहमण कार्ड खेल कर बीजेपी ने ब्रहमणों की कथित नाराजगी को भुनाने की कोशिच की तो पार्टी को उमीद है कि 2020 में उपेंदर शुकला की मौत हो जाने की वज़ात से उनके परिवार को सहनु भूती के नाम पर समर्थन मिल सकता है सुभावती शुकला जिन्दगी में पहली बार चुनावी मैदान में किसमत आजमाने उतर रही है हाल ही में वो सफा में शामिल हुई है सुभावती भले ही चुनावी पिच पर पहली बार उतर रही हूँ लेकिन उनके पती उपेंदर शुकला गौरखपुर की सियासत में ब्रहम्मल चेहरा माने जाते थे बीजेपी के पूर्व परदेश इपाध ध्यक्ष और गौरखपुर के छेतरिया ध्यक्ष रहे उपेंदर दत शुकला ब्रहम्मलों पर मजबूत पकड़ रखते थे उपेंदर शुकला दो हजार तेहरा से दो हजार अठारा तक बीजेपी के गौरखपुर छेतरिया ध्यक्ष रहे थे वो संग्ग और बीजेपी के पुराने कैडर के कारे करता थे वो जन संग्ग के जमाने से भाजपा से जुड़े थे डिएर साल पहले ही उपेंदर शुकला की ब्रेन हैमरेज से मौत हो गई थी इसके बाद उनका परिवार बीजेपी से दूर हो गया और सपा में शामिल होकर उनकी पतनी सुभावती शुकला अब योगी के खिलाफ ही मैदान से उतर रही है सपाने सुभावती शुकला को योगी के खिलाफ उतार कर ठाकर बनाम ब्रहमर एजेंडे पर सियासी बिसात बिचाने का दाउँ चला है आज की तारीफ में गोरखपुर की ये सीट पुर्देश की सबसे हौट सीट बन चुकी है इसलिए सभी दल फूक फूक कर कदम उठा रहे हैं सभी दलों को मालूम है कि मुक्यमंतरी खास कर गोरखश पिठा धीश वर योगी का मुकाबला आसान नहीं है इस सीट पर बियस पी ने खौजा शमसुद्दीन को उता रहा है आजास समाज पार्टी के मुक्या चंदर शेखर आजाद भी यहां से चुनावी मैदान में है बीजेपी की टिकट पर खुद योगी आदितनाथ उतरे है अब सुभावती शुकला को अखिलेश ने भी मैदान में उतार दिया है गोरखपुर सदर सीट पर चुनावी मुकाबला बेहत दिल्चस्प हो गया है करहल सीट पर अखिलेश यादव को घेरने के लिए बीजेपी ने सपा नेता रहे ऐस्पी सिंग बगहिल को उतारा तो अखिलेश ने भी सीएम योगी को उनके ही घर में गिरने के लिए उसी तरज पर बड़ा सियासी दाओं चला है अब देखना दिल्चस्प रहेगा बाजी कौन मारता है ऐसी ही और भी खबरों के लिए देखते रही है जनसतनों को